ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हिंदू धर्म में अमावस्या का विशेष महत्व होता है। सोमवार के दिन आने वाली अमावस्या का महत्व सबसे ज्यादा होता है। सोमवार के दिन आने वाली अमावस्या को सोमवती अमावस्या कहा जाता है। इस दिन स्नान, दान व मौन का विशेष महत्व होता है। इस साल सोमवती अमावस्या केवल एक बार आएगी, जो कि 12 अप्रैल दिन सोमवार को है। हिंदू धर्म के अनुसार सोमवती अमावस्या के दिन पूर्वजों की आत्मा की शांति के लिए दान पुण्य और पिंडदान किए जाते हैं। सोमवती अमावस्या के दिन पीपल के वृक्ष की फेरी लगाना भी बेहद शुभ माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सुहागन स्त्रियों को सोमवती अमावस्या के दिन स्नान आदि के बाद पीपल के पेड़ की विधि विधान से पूजा अवश्य करनी चाहिए। सोमवती अमावस्या के दिन पीपल के पेड़ की परिक्रमा का भी विशेष महत्व होता है। मान्यता है ऐसा करने से वैवाहिक जीवन सुखी होता है। इसके साथ ही जिन जातकों के विवाह में विलंब हो रहा हो तो इस व्रत के प्रभाव से शीघ्र विवाह के योग बनते हैं। इसलिए जिन जातकों के विवाह में विलंब है उन्हें भी इस दिन पीपल वृक्ष का पूजन अवश्य ही करना चाहिए। दोस्तों, सोमवती अमावस्या के दिन पीपल वृक्ष का पूजन करने से भगवान शिव माँ पार्वती की कृपा से विवाह में आ रही अड़चनें दूर होती हैं, जल्द विवाह के योग बनते हैं और वैवाहिक जीवन भी सुखमय बनता है, सौभाग्य की प्राप्ति होती है। सोमवती अमावस्या के दिन पीपल वृक्ष में पितरों का और भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी का भी वास होता है। इसलिए सोमवती अमावस्या पर धन संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए, पितृदोष दूर करने के लिए और भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए पीपल वृक्ष का पूजन अवश्य ही करें। दोस्तों, पीपल वृक्ष का पूजन करने के लिए आप सबसे पहले स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। आज के दिन स्नान के जल में थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर उससे स्नान करें और स्नान करते समय हर हर गंगे का जाप करते रहें। ऐसा करने से आपको गंगा जी में स्नान करने का पुण्य फल प्राप्त होगा। स्नान करने के पश्चात आप स्वच्छ वस्त्र धारण करें। फिर एक लोटा लें। आप इसके लिए तांबे का लोटा ना लें। आप लोटे में शुद्ध जल भरें। घर में गंगा जल है तो वह आप इस जल में मिला लें या तीर्थ का जल है तो वह भी आप इस जल में मिला सकते हैं। जल में आप थोड़ा सा कच्चा दूध या फिर थोड़ा उबला हुआ दूध डाल दें।
दूध मिलाने के पश्चात अब आप इस जल में थोड़े से काले तिल अवश्य डालें। दोस्तों, काले तिल भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को अति प्रिय है। काले तिल से पितृ भी तृप्त हो जाते हैं, इसलिए इस जल में आपको काले तिल अवश्य मिलाने हैं। काले तिल डालने के बाद अब आप इस जल में एक बताशा डाल दें। बताशा ना हो तो थोड़ी सी शक्कर डाल दें। इस तरह आपका जल का लोटा तैयार हो जाएगा। अगर पुष्प हो तो दो पुष्प भी आप इस जल में अवश्य ही डाल दें। जल तैयार होने के बाद अब आप एक दीपक तैयार करें। दीपक में रुई की बाती लगाएं और दीपक में आपको शुद्ध घी भरना है। अगर शुद्ध घी ना हो तो आप इस दीपक में सरसों का तेल भरें। इन दोनों चीजों के अलावा आप कोई भी और घी या तेल का इस दीपक में इस्तेमाल ना करें। इस दीपक में आप थोड़े से काले तिल अवश्य डाल दें। दीपक तैयार होने के बाद अब आप एक कलावा यानी कि मौली लें। कलावा लेने के पश्चात अब आप पीपल वृक्ष पर जाएं। पीपल वृक्ष पर जाकर सबसे पहले आप भगवान श्री गणेश को प्रणाम करें। भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें। भगवान शिव माँ पार्वती को प्रणाम करें। फिर आप पितृदेव को प्रणाम करें। अमावस्या के दिन पीपल वृक्ष में शनिदेव का भी वास होता है, इसलिए अगर आप शनिदेव से संबंधित किसी दोष से पीड़ित हैं तो आप शनिदेव को भी प्रणाम करें। प्रणाम करने के पश्चात सबसे पहले आप यह जल पीपल वृक्ष पर चढ़ाएं। पीपल वृक्ष पर आपको यह जल धीरे धीरे चढ़ाना है। जल चढ़ाते समय आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करना है। दोस्तों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र भगवान विष्णु का द्वादश मंत्र है। भगवान विष्णु जी परम पिता परमेश्वर हैं। इस मंत्र का जाप करने से समस्त देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। भगवान विष्णु जी भगवान शिव के आराध्य हैं। इस मंत्र का जाप कर पूजन करने से भगवान शिव माँ पार्वती की भी कृपा प्राप्त होती है। शास्त्रों में भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को ही पितृदेव कहा गया है, इसलिए पितरों को प्रसन्न करने के लिए भी आप इसी मंत्र का जाप करें। इस मंत्र का जाप करते हुए आपको जल चढ़ाना है। जल चढ़ाने के पश्चात अब आपको कलावा लपेटते हुए पीपल वृक्ष की सात परिक्रमा करनी है। परिक्रमा आपको क्लॉकवाइज करनी है, जैसे घड़ी की सुइयां घूमती हैं इसी प्रकार आपको पीपल वृक्ष के चारों तरफ घूमकर परिक्रमा करनी है। परिक्रमा करते समय आपको लाल रंग का कलावा पीपल वृक्ष पर लपेटते जाना है।
दोस्तों, कलावा लपेटते समय, परिक्रमा करते समय आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का मन ही मन जाप करते रहना है। एक परिक्रमा पूरी होने के बाद आपको थोड़े से काले तिल और शक्कर पीपल वृक्ष पर चढ़ाना है। फिर आपको दूसरी परिक्रमा करनी है और दूसरी परिक्रमा पूरी होने के बाद आपको थोड़े से काले तिल और शक्कर फिर से पीपल वृक्ष पर चढ़ाना है। इस तरह आपको कुल सात परिक्रमा करनी है और सात बार ही तिल और शक्कर पीपल वृक्ष पर चढ़ाना है। परिक्रमा पूरी होने के पश्चात आप इस दिए को पीपल वृक्ष की जड़ के समीप रखकर जलाएं। दिया जलाने के पश्चात अब आप वहीं बैठकर 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। मंत्र का जाप करने के पश्चात आप भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी से जाने अनजाने में की गई सभी गलतियों की क्षमा मांगे और अपने कष्टों को दूर करने की प्रार्थना करें। पितृदोष से मुक्ति की प्रार्थना करें, पितरों की आत्मा की शांति और मुक्ति की प्रार्थना करें। फिर आप पितरों को प्रणाम कर पितृदोष से मुक्ति की प्रार्थना करें और पितरों से प्रार्थना करें कि वह अपना आशीर्वाद आप पर और आपके परिवार पर बनाए रखें। अगर आपको शनि दोष है, शनि देव से संबंधित किसी दोष से आप पीड़ित हैं, तो आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। शास्त्रों में बताया गया है कि शनिदेव को सब प्रसन्न करने का सबसे आसान उपाय है बजरंगबली का पूजन करना। शनिदेव बजरंगबली के भक्तों पर कभी भी कुदृष्टि नहीं डालते। जिन पर बजरंगबली की कृपा होती है उन्हें शनिदेव से संबंधित सभी दोषों से मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, अमावस्या के इस पावन पर्व पर पीपल वृक्ष का इस तरह पूजन करने से भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी के साथ सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। कष्टों, दोषों और संकटों से मुक्ति मिलती है। इस तरह पीपल वृक्ष का पूजन करने से पितृ प्रसन्न होते हैं, पितरों का आशीर्वाद मिलता है। पितरों के आशीर्वाद से जीवन में चली आ रही बाधाएं दूर होती हैं, बिगड़े कार्य बनने लगते हैं। नौकरी या व्यापार में भी कोई समस्या आ रही होती है तो वह भी दूर हो जाती है। विवाह में आ रही अड़चनें भी दूर होती हैं और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। पितरों के आशीर्वाद से जीवन की कई परेशानियों से मुक्ति मिल जाती है। इस तरह पीपल वृक्ष का पूजन करने से माँ लक्ष्मी की कृपा से धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलते हैं और जीवन में धन संबंधी जो समस्या होती है वह जल्द ही दूर हो जाती है। माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहती है। माँ लक्ष्मी की कृपा से धन धान्य में वृद्धि होती है। दोस्तों, पीपल वृक्ष का पूजन करते समय आपको कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए।
पीपल वृक्ष पर जल आपको संध्या काल के बाद नहीं चढ़ाना है और ना ही सूर्य उदय से पहले आप पीपल वृक्ष का पूजन करें, क्योंकि सूर्यास्त के लगभग एक घंटा बाद से और सूर्योदय से पहले तक पीपल वृक्ष पर दरिद्रता का वास होता है और ऐसे समय में पीपल वृक्ष का पूजन करने से घर में गरीबी और दरिद्रता आती है। पीपल वृक्ष पर आप चाहे घी का दीपक जलाएं या फिर तेल का दीपक जलाएं, पीपल वृक्ष पर जलाए गए दीपक से आरती ना लें। संध्या काल के बाद आप पीपल वृक्ष पर दीपक जलाकर पूजन कर सकते हैं, लेकिन संध्या काल के बाद ना तो पीपल वृक्ष का स्पर्श करें, ना ही आप पीपल वृक्ष पर मीठा जल चढ़ाएं। यह पूजन आपको सूर्य उदय के बाद और सूर्यास्त से पहले ही करना है। अगर किसी मंदिर के पास पीपल वृक्ष है तो यह पूजन आप उस पीपल वृक्ष पर करें। पीपल वृक्ष का पूजन करने आप जब भी जाएं तो इस बात का ध्यान रखें, आप कोई भी सुगंधित चीजें जैसे कि परफ्यूम, पाउडर, कोई क्रीम, कोई भी ऐसी चीज लगाकर पीपल वृक्ष का पूजन ना करें। पीपल वृक्ष का पूजन सदैव बिना मेकअप के सादा करें। आप चाहे स्त्री हो या आप पुरुष हो, आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए और पीरियड के दौरान महिलाओं को पीपल वृक्ष के समीप नहीं जाना चाहिए। दोस्तों, पीपल वृक्ष का पूजन करते समय इन नियमों का पालन अवश्य ही करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.